हैलो फ्रेंट्स वेल्कन तो मेकैनिकल टेक हिंदी फ्रेंट्स मैंने देखाया कि इस चैनल पे सब्स्यादा सवाल इंजन ओयल को लेकर आते हैं बहुत सो लोग मुझसे पूछते वो बताते कि भाई मेरे पास भी ये बाइक है ये स्कूटर है आप बताओ कि इसमें कौन सा इंजन ओर को डालना चाहिए और दिक्रत ये भी हो जाता कि अगर सही इंजन को नहीं डाला जाए तो इंजन में बहुत सारी परिशानी जैसे कि इ अलग अलग इंजन कैपसेटी वाले बाइक और स्कूटर मार्केट पर विलेवल है एक सो सीसी हो गया ज्यादा सीसी की बाइक बगरा भी आते है इसके लाबा क्या है कुछ में ऐर कूल होता है कुछ में लिक्विड कूल इंजन होता है तो ये सारी चीजे बहुत से लोगों कनफ्यूज करती है कि कौन से इंजनों को डाले और इसी प्राब्लाम का एक स्कूलिशन में आपके सामने लाज लेकर आया हूँ क्यूंकि आज की इस वीडियो मैप को सर्वो 4T Extra, 4-stroke premium motorcycle engine oil के बारे में बताने वाला हूँ और सर्वे हो एक ऐसा ब्रैंड है जिससे आप सब बाकिफ होंगे क्योंकि सिर्फ 2-wheeler ही नहीं, 3-wheeler, 4-wheeler है जो बड़ी गारिया होती है, 6 चक्को वाली, 8 चक्को वाली, 10 चक्को वाली, 13 चक्को वाली इन सब में भी सर्वो के engine oil को डाला जाता है और आज कि इस वीडियो मैप को एक बिल्कुल 2-wheeler के लिए premium जो हमारे engine oil ह इसके बारे बताने वाला हूँ, actually मैंने इस bike में से डालके test भी किया काफी लंबा चलाया है, तो जो testing का result है वो भी मैप को आगे बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले इनके जो कुछ technical specification है और जो features है उसके बारे मैं आपको बता जाता हूँ servo 40 extra में high quality based stocks और synergistics additive system को blend किया गया है जिससे हमें outstanding detergency, dispersancy, anti-wear और anti-oxidant performance मिल पाता है servo 40 extra engine oil का जो delicately balanced formulation है वो tough industry performance जो standard है उसे exceed करता है जो के ensure करता है reliability, emission control, fuel economy और endurance साथ ही मैं आपको बताना चाहूँ कि servo 40 extra engine performance requirement of APISN इन्हें meet करता है साथ ही friction performance of JASO MA2 इसे भी meet करता है तो servo 40 extra recommended है सभी तरह के four stroke motorcycle including जो अभी के generation के BS6 motorcycle है यहाँ पे भी हमने उने डाल सकते है 10W 30, 20W 40, 20W 50 सभी grade में यह engine oil हमें मिल जाता है friends, servo 40 extra engine oil का इसका जो high quality mineral base stock है वो एक बहुत अच्छा benefit लेकर आता है क्योंकि यह low temperature पे बेहतर pumpability provide कराता है इसका मतलब यह होता कि जब engine ठंडा हो या जब outside temperature वो कम हो तो वहाँ पे आपको बेहतर cold start मिलने वाला है engine आपका बहुत जल्दी इनका जो high quality mineral base है इसके वैसे start हो जाता है साथी ये engine oil highly shear stable viscosity index modifiers है इनके साथ भी formulated है और इससे फाइदा मिलता है viscosity control का जब temperature बहुत जादा हो तो भी ये बहुत बहुत बेतर तरीके से viscosity को control कर पाते है इन engine oils का enhanced lubrication property है उससे फाइदा ये हो जाता है कि जब आप accurate लेगे तो वो smooth होने वाला है साथी जो maximum power आपको achieve करना है वो भी इनके वैसे possible हो पाता है इसके लिए और भी क्या है कि हमारे bike में चुकी weight clutch assembly को दिया जाता है तो इनका जो property है उनसे फाइदा ये हो जाता है कि जो weight clutch assembly है वहाँ पे clutch का engagement, disengagement वो smooth होता है, gear shifting वो भी smooth होता है clutch का life है वो भी improve हो जाता है और एक और problem अक्सर देखने को मिलता है कि जब engine ठंडा और जब हम लोग बार बार engine को start करने कोशिच करते है तो उस time पे क्या होता है कि चुकी जो oil का lubrication film सही से नहीं बना होता है तो वो भी engine के parts को damage करता है लेकिन इसके वायसा जब low temperature होता है उस time पे भी जो pumping है वो बेतर होता है तो आपको ऐसा है नहीं कि बार बने चेलेंज करना होगा और यहाँ पर यह दिया होगी है कि आप इन्हें बहुत असानी से 6000 km तक भी बहुत smoothly चला सकते है अब फ़र जो engine नोर होते हैं वो कई सारे अलग-अलग characteristics को भी लेके आते हैं जो कि बहुत ज़्यदा matter करता है तो वो भी मैं आपके साथ show करने वाला हूँ इस चार्ट में आप servo 40 extra 10w30, 20w40 और 20w50 इन तीनों का अलग-अलग properties पे आप देख सकते हूँ कि इनका characteristics क्या-क्या है क्योंकि 10w30 को अलग segment की गालियों में डालना होता है ज़्यदा 20w50 और 20w40 को भी डालना होता है तो फ्रेंट सर्वो के इन 40 extra 4 stroke motorcycle engine को मैंने practically टेस्ट करके भी देखा मैंने इस bike में इने पोर किया इनेर डाला उसके बाद मैंने बहुत ज़्यादा राइडिंग की काफी लंबे समय तक और काफी लंबे दिनों तक मैंने इसे टेस्ट किया है अलग अलग सिटूइशन में भी टेस्ट किया मैं आपको बताना चाहूँगा कि मुझे इससे बेहतर performance देखने को मिला एक तो अभी चुकि ठंड चर्ड रही फिर भी cold start का problem देखने को नहीं मिला engine का starting smooth था power class मुझे feel नहीं हुआ साथी मुझे riding बग किसी भी तरह का कोई जटका वगरा भी feel नहीं हुआ in shot ये इनका जो performance है वो मेरे according तो बहुत यादा बेहतर लगा तो मैं आपको भी recommend करूँगा कि अगर आप अपने गाड़ियों के लिए बेहतर quality की premium इनका खोज रहे हो तो ये जरूर आपके काम में आने वाला है वैसे इसका जो detail है जो link वगरा है वो आपको description में मिलने वाला है तो वहाँ पर जाकर आप उसे check कर सकते हो और आप इन्हें use भी कर सकते हो उमीद है कि इस वीडियो में दीकर जानकारिया आपको पसना योगी वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like और share जरूर से कर दे वीडियो के बारे और चैनल के बारे अपनी राय आप मुझे comment कर जरूर बता है इसके लाब अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आप तर इन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल अगान को भी दबा ले ताकि आने वाले important वीडियो के अपडेट आपको notification के थ्रू मिलते रहे मिलते अगले वीडियो में thanks watching this video good bye